क्या आपको भी टेस्टी चटपटी तीखी टमाटर वाली चाट खाना बेहद पसंद है? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। तो इसे बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और इसे ध्यान से देखिए, फटाफट से बनती है, बहुत ही लाजवाब लगती है। बस पाँच मिनट में लाजवाब सी चाट बन करके तैयार हो जाती है। तो चलिए फटाफट से बनाते हैं ये टेस्टी चटपटी सी चाट।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
चाट बनाने के लिए हमने कढ़ाई में सरसों का तेल गरम कर लिया है। जीरा का तड़का लगाएँगे। जैसे ही चटकने लगे इसमें ग्रेट की हुई थोड़ी सी अदरक डालेंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसे ज़रूर डाल लें। हरी मिर्च डालेंगे। जितना ज़्यादा तीखा आपको पसंद हो उतनी हरी मिर्च डाल सकते हैं। अगर तीखा नहीं पसंद है तो मिर्ची कम डालें या सिर्फ पिसी मिर्च का यूज करें, ऐसे हरी मिर्च ना डालें। तो इसे हल्का सा भून लेते हैं। मिर्ची हल्की सी भुन जाए, हल्की सी सुनहरी होने लगे तब हम इसमें डालेंगे टमाटर। दो टमाटर बड़े बड़े लाल लाल से काट करके हमने लिए हैं। इस तरीके से बारीक टमाटर काट लें और इसको डालें। इसे हमें सॉफ्ट करना है तो इसके साथ ही हम थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देंगे और नमक डाल देंगे। इससे टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़ी सी पिसी हुई लाल मिर्च डालेंगे अच्छे से टेस्ट के लिए और चटपटा बनाने के लिए। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स भी डालेंगे। अगर तीखा पसंद है तभी डालें, नहीं तो आप चिली फ्लेक्स ना डालें। बस टमाटर को हमें थोड़ी देर चलाते हुए सॉफ्ट कर लेना है। टमाटर जैसे ही सॉफ्ट हो जाए इसमें हम अमचूर पाउडर डालेंगे। अमचूर पाउडर डालने से चाट ज़्यादा टेस्टी चटपटी बनती है तो अमचूर पाउडर डाल लें। अगर आप अमचूर पाउडर नहीं डाल रहे हैं तो आम की कलियों को भिगो कर रखें, उसको मैश करके डाल सकते हैं तो भी चाट बहुत ही टेस्टी चटपटी सी बनती है। आप देख सकते हैं हमने टमाटर को चलाते हुए एकदम सॉफ्ट कर लिया है। टमाटर एकदम बढ़िया से मिल गया है। अब हम इसमें आलू डालेंगे। उबली हुई आलू को मैश करके डालें या ग्रेट करके डालें। जितनी ज़्यादा चाट बनानी हो आपको उतने आलू ले सकते हैं। वैसे आप एक बार में चार से पाँच लोगों के लिए ही चाट बनाएं, इससे चाट ज़्यादा टेस्टी बनती है। नहीं तो फिर टेस्टी चटपटी सी चाट नहीं बनेगी। अगर आप बहुत ज़्यादा कढ़ाई भर के बनाएंगे तो, तो ऐसी थोड़ी थोड़ी करके चाट बनाएं तो चाट एकदम चाट जैसी ही बनेगी, जैसे हम दुकान पर खाते हैं। बिल्कुल उस तरीके से हमने इसको खटपट खटपट करते हुए भून लिया है। आलू अच्छे से भुन गई है। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। आप चाहें तो जलजीरा वाला पानी यूज कर सकते हैं, जैसे ठेले वाले यूज करते हैं, लेकिन हमने घर में जलजीरा तो बनाया नहीं है तो सिंपल पानी ही डाला है और इसलिए हमने अमचूर पाउडर का यूज किया है। इसे चाट बहुत ही टेस्टी चटपटी बनती है। जैसे हमने फटाफट से मैश करते हुए चाट बना लिया है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा ना तो पानी है और ना ही ये बहुत ज़्यादा सूखी है। तो आपको जिस तरीके से खाना पसंद हो बस उसे उस तरीके से सूखा या गीला रखें। आप देख सकते हैं ये टेस्टी चटपटी लाजवाब सी तीखी तीखी सी चाट बन करके तैयार है। इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे।
अगर घर के आसपास बड़े-बड़े पत्तों का कोई पेड़ है तो पत्ते तोड़ लें, उसमें सर्व करें, जैसे कि दुकान में सर्व किया जाता है, या आप कोई कागज़ की प्लेट लें उसमें सर्व करें। कुछ भी नहीं मिलता है तो आप कोई भी फाइबर की प्लेट ले लें, उसी में सर्व करें। मैंने इसे कागज़ की प्लेट में सर्व किया है, जैसे ठेले पर दिया जाता है। तो अभी हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज। ऊपर से ऐसे थोड़ी सी प्याज डाल दें, इसे चाट खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने लगती है। थोड़ा सा हरा धनिया ऊपर से डाल देते हैं और तीखा पसंद हो तभी ये हरी मिर्च डालें, तो मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और चाट थोड़ी तीखी चटपटी सी रहती है तो ही मज़ा देती है। तो हमने थोड़ी सी हरी मिर्च ऊपर से भी डाल दिया है और ये हिचकी लेने के लिए चाट तैयार। अभी इसे आप फटाफट से गर्मा गर्म खाइए, इस टेस्टी चटपटी चाट का मज़ा लीजिए। और तीखापन से थोड़ी हिचकी तो बनती है, क्योंकि चाट खाने का असली मज़ा तो तभी है, जब तक हिचकी ना आए तब तक कोई चाट है। तो ये, ये टेस्टी चटपटी तीखी चाट को देख करके आपके मुंह में पानी तो ज़रूर आया होगा। तो बस पाँच मिनट ही लगते हैं, फटाफट से बनाइए, खाइए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये पाँच मिनट में लाजवाब सी चाट आपको कितनी ज़्यादा पसंद आई है ना। एकदम बढ़िया वाली टेस्टी चटपटी सी रेसिपी, जब मन करे फटाफट से बनाए, खाए और चाट खाने का मज़ा लें। दोस्तों, आपको चाट बनाने की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं ऐसे ही टेस्टी टेस्टी चटपटी नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।